आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों तो इस प्रश्न में हमें दिया गया है कि इनके अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए, ठीक है ना? तो किसका अवकल गुणांक ज्ञात करना है हमें? जो नीचे दिया गया फलन है उसका हमें अवकल गुणांक ज्ञात करना है। तो फलन हमें क्या दिया गया? X की घात दस। तो x की घात दस का हमें अवकल गुणांक ज्ञात करना है, ठीक है? तो चलिए देखते हैं इसे कैसे हल करेंगे। मैं इसे दिए गए फलन को y के बराबर ले लूंगा, y बराबर x की घात दस। इसका मैं सीधा x के सापेक्ष अवकलन करूंगा, तो यहाँ मैं लिखूंगा x के सापेक्ष सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर। तो x के सापेक्ष अवकलन करने पर मेरे पास क्या आ जाएगा? ये बन जाएगा dy बटे डी एक्स बराबर d बटे डी एक्स एक्स की घात दस, ठीक है। तो इसका अवकलन कैसे होगा? अब आप देखिए मुझे किसके रूप में दिया गया है? X की घात n के रूप में। N की जगह हमारे पास क्या है? दस। तो d बटे डी एक्स, एक्स की घात n का हमारा सूत्र होता है, यानी कि x की घात n का अवकलन x के सापेक्ष होता है हमारा n x की घात n माइनस एक। तो ये सूत्र आप याद रखिएगा क्योंकि इसके बिना इस प्रकार के अवकलन करना मुश्किल है, ठीक है। तो dy बटे डी एक्स का मान अब क्या आ जाएगा हमारे पास? X दस, x की घात दस, x की घात n के रूप में ही है, n की जगह पर बस हमारे पास दस है। तो हमें बिल्कुल जहां पर जहां जहां यहाँ पर इस सूत्र में n है वहां वहां दस रख देना है बस। तो हो जाएगा दस एक्स दस माइनस एक, ठीक है। तो यहाँ से मान क्या आ गया हमारा? dy बटे डी एक्स बराबर आ गया किसके? दस एक्स की घात क्या आ जाएगा? दस माइनस एक नौ। तो दस एक्स दस एक्स दस एक्स की घात नौ आ गया और यही हमारे दिए गए प्रश्न का क्या हो जाएगा? अवकल गुणांक, यानी कि ये हमारे प्रश्न का क्या हो गया? उत्तर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।